नमस्कार मित्रों, स्वागत आपका Current GK में इस वीडियो में हम फरवरी से लेके मई जून तक 2020 Current GK देखने जा रहे हैं और पार्ट 2 है ये Current GK का एक पार्ट अप्लोड कर दिया गया है GDP वरदीदर 4.2% CSO का अनुमान है CSO यानि Central Statistics Organization केंदरिये सांखी की संग्ठन के द्वारा यानि CSO जो है न दोस्तों यही आंकड़े जारी करता है नामी सांखी की संग्ठन है और NSSO नेशनल सेंपल सर्वे वो बेरोजगारी गरीबी उसके आंकड़े जारी करता है राष्ट्रिये आई के आंकड़े जो है CSO जारी करता है तो इसने 29 मई के अनुसार वर्स 2019-20 का जो वीतिये वर्स था उसकी GDP ग्रोथ रेट पिछले 11 सालों की सबसे कम रही 4.2% रही जबकी 2019-20 की चोत्ती तीमाही यानि जनुरी से लेके मार्च 2020 2020 का मतलब हो गया कि एक अप्रेल 19 से लेके 31 मार्च 2020 वो जो वीतिये वर्स है 19-20 तो उसमें GDP रेट कितनी रही 4.2% ठीक है और लाष्ट वाली जो चोत्ती तीमाही थी जनुरी से मार्च उसमें तो मातर 3.1% रही तो इसके कई कारण रहे आलागि वो एक बड़ा मुद्दा बन जाता है तरचाखा इसमें कुछ कोरोना भी कारण रहा आलागि कोरोना तो आप कहेंगे कि मार्च के बाद का है कुछ आर्थिक मंदी भी रही कुछ जो है आर्थिक नीतियां भी रही 2018-19 में 6.1% रही थी तो अब ट्रिक कैसे आद रहेगी आपको ध्यान में रखें कि 4 के आदे होते हैं 2 तो 4 पर 3, 4.2 तो 4 के आदे 2 तो इस तरह से आप यह मान लो कि कोई टाइम में 8-9 वाकरतिती उसकी आदी आगी 4 पर ठीक है हालांकि इसमें थोड़ी एक उम्मीद की बात यह है कि अमेरिका की कोई संस्ता ने कहा था कि आगला जो वर्स है उसमें ग्रोथ है यह अच्छी प्रोजेक्ट सक्ती क्या है दोस्तों यूनिसेफ यूनिसेफ संस्ता क्या है यूनाइट नेशन इंटरनेशनल चिल्डरन एजुकेशन और वेलफेर जो फंड है यानि बच्चों के लिए और वो शिक्ष्यादी कल्यान के लिए तो इसमें मानुसी छिलर यादोग आपको मिस्वल्ट 2017 मानुसी छिलर को प्रोजेक्ट सक्ती ध्यान रखें प्रोजेक्ट सक्ती का समन्द किस्से है मासिक धर्म स्वस्ता पर जागरुपता लाने के लिए जो है मानुसी छिलर जो है उनका चैन किया गया है प्रोजेक्ट सक्ती के लिए बलवीर सिंग दोस सोज होकी के प्रसिद खिलाडी रहे पिचारण वर्ष के आयों में अभी हाली में 25 मई 2020 को निदन हो गया तीन बार ओलम्पिक सोर्ण पदक विजेता ये उस टीम का हिस्सा रहे 1948, 1952, 1956 टीम के सदस्य रहे 1956 में मेलबॉर्ण में जो ओलम्पिक हुआ था उस टीम के ये कप्तान भी थे तो परसंद पूछा जा सकता है बलवीर सिंग का समद किस से है हो किसे है गोविंदा राजूलू चिंताला तो गाना भी ना गोविंदा आला रे गोविंदा आला तो अब कोई चिंता की बात नहीं है क्योंकि अब नाबार्ड के अध्यक्स बन गए है ट्रिक है याद रखने की तो नाबार्ड क्या है दोस्तों आपको पता होगा नेसनल यानि नेसनल बेंक फोर ए यानि एगरिकल्चर आर मतलब रूरल डी यानि डेवलोप्मेंट यानि कर्शी और ग्रामिन विकास की जो बेंक है नाबार्ड इस्ताफना उनिससो बैंसी मुंबई तो अब इसके कौन बन गए हैं देख्स गोविंदा राजुल चिंताला आर बी आई भी दोस्तों मुंबई में ही है पिपी ए किट आपने नाम सुना होगा फुल फोरम ध्यान में नहीं है तो देख लो परसनल प्रोटेक्टिव एक्यूप्मेंट आप लोग फोटोज में देखते होंगे रियलिटी में भी देखा होगा डोक्टर्स जो पहनते हैं सीर से लेकर पूरी तरह से ढखे हुए तो अब हम देखते हैं तो वाकरी जो है न वो असे एक काफी रोचक और एक योधा की रूप में लगते हैं वो मगर जो पहनते हैं उन्हीं को पता है हवा नहीं लगते हैं तो पसीने से पूरे जो है बताते हैं डॉक्टर सिंट्रियोर में पूरे लथपत हो जाते हैं मगर तब ही तो दोस्तों दूनिया सलाम करती है उनको कोरोना युद्धा के रुप में तो यह जो पीपी किट है इसका निर्मान में चीन तो है फर्ष्ट और अब भारत ने इसका बड़े पेमाने पे अतपादन किया तो भारत है सेकिंड इस्तान पे है इसमें तो पीपी किट मेजर सुमन गवानी यह सेना में मेजर है महीला सुक्त राष्टर शेने जेंडर एड़ोकेट ओप दे इयर आवार 2019 इनको मिला है यानि जेंडर एड़ोकेट ओफ दे इयर ठीक है क्या करण? यानि महीला के रूप मे इन्होंने वो एक कार्य किया तो एक सस्रतिकरण और एक संदेश जा रहा है यूएन मिसल के तहट इनको दक्षिन सुडान में तेनात किया गया था आपको याद होगा सुडान से अलग होके दक्षिन सुडान बना था तो वहाँ सांती दूत के रुप में इननों ने कारी किया तो इनके परियासों से इनके चेयों से परबाई तोकर इनको ये पुरुष्कार जो है वो दिया गया है वैग्यानिक राजीव जोशी बारतिय मोलके अमेरिके वैग्यानिक है और event of the year पुरुसकार इनको मिला है करत्रिम बुद्धि मता artificial intelligence AI artificial intelligence ठीक है तो ये करत्रिम बुद्धि मता आप जानते होंगे computer, mobile, software इन में जो एक इनकी जो बुद्धी है वो समझ लेते हैं जैसे आप YouTube पे एक वीडियो देखेंगे current जी के तो ये आपको अपने आप सजेस्ट करेगा नीची 3-4 वीडियो कि अगला बंदा इसा चारा है तो वो क्या है artificial intelligence और electronic उद्धियोग पर इन्होंने कार्य किया 200 से जदा इन्होंने अविश्कार करके और उनको patent करवाया है तो ये है राजीव जोसी पेज नमर दोस्तों ये लिखावा है 9 पेज तक का आपको मैंने पहले पार्ट में कवर करवा दिया 10 से लेके 18 पेज तक हम इस वीडियो में कवर करेंगे तो धेरिये बनाए रखें मेलान चोड़के बागे नहीं वई सुनो आप आप सुन लोगे ना एक बार इस वीडियो को तो भी आपके दिमाग में फिट हो जाएगा आँकों से दीख रहा है कानों से सुन रहा है दोनों इंद्रिया काम कर रही है फिर पीडियेफ आपको तुरंत इसके नीची मिल जाएगी तो चिंता नहीं करें और पार्ट तीसरे में हम ये पूरा करवा देंगे जन्वरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेल, मई मैंने आपको बताया था इस वीडियो का मुखे सरोत है मूमल तो मूमल जो बहुती सांदार लोग प्रेपुस तक है उससे नोट्स तयार किये हैं आपको मौका मिले तो किताब जरूर पढ़ना तो आप ये पढ़ लेंगे तो वो बहुत इजी लिए आपको यादो जाएगी डिपा मलिक डिपा मलिक जो है भारती है पेरालंपिक समीती याने एक तरह से मैंने उसके सारे नोट्स तयार कर दी है कुछ एक्स्ट्रा भी इसमें जोड़ा है मैंने काफी कुछ भारती है पेरालंपिक समीती PCI की अध्यक्सा बनी है डिपा मलिक इन्होंने 11 मईश सक्रिय कھیलों से सन्यास ले लिया है 2016 रियो ओलंपिक में गोला फेंक में डिपा ने रज़त पदक जीता था और पेरालंपिक में रज़त पदक जीतने वाली पर्थम बारती महिला पेरालंपिक आपको पता होगा दोस्तों ओलंपिक होने के तुरंट बाद पेरालंपिक खेल होते हैं और जो दिव्यांग जन या जो विकलांग जन है, वो इनमें भाग लेते हैं, तो 2019 में इनको राजीव गांदी खेल रतन अवार्ड मिला, इम्पोर्टेंट ये लाइन, ठीक है दिपा मलिक को, तो अब ये, इन्होंने सन्यास ले लिया है सक्रेख्यलों से, और PCI के अधेक सा मिलेगी, अगर आप ACF के तियारी कर रहे हैं, तो वहां आपको पूरा से लिवस के अकोर्डिंग, ये जो टो फेकल्टी हैं अनकेडिमी की, टीम टीचिंग इसमें करवाएगी, बेच कोर्सेज है ये, अलग-अलग जो फेकल्टी, अलग-अलग कोर्सेज करवाती है, मैं इसमें राजस्तान जियोग्राफी और इंडियन जियोग्राफी जो है, वो करवाँगा, तो आप ये जो कर्स है, वो देख सकते हैं, अनकेडिमी एक बहुत बड़ा एजुकेशन प्लेट फोरम है, जहां बहुत सारी फ्री कलासेज भी है, इस्पिसल कलास के नाम से, और जो करवाँगा, उसमें भी ये फेकल्टीज है, जो ये कोर्स चल रहा है, तो आप अप पले इस्टोर से अनकेडिमी एपलोड करें, और उसमें आप मेरा नाम सर्च करें, तो आपको मेरी कलासेज वहाँ पे मिल जाएगी, और अगर आप पले सब्सक्रिप्स चाहते हैं, तो वहाँ कोड आप यूज करके, एमके डहका, और आप जो है 10% डिसकाउंट उसमें पास सकते हैं, धन्यवाद, तो हम बात कर रहे थे, टी एस, टीरू मूर्ती, ये यूनो में बारत के इस्थाई प्रत्यनिदी निक्ट हुए हैं, बारत में यून में एक तरसे भारत के राजदूत है ये, सेग अकबरुदीन का इन्होंने इस्तान लिया है, एक मई दो हजार बीस से, ट्रिक है मूर्ती, देखे मूर्ती कहीं रखते हैं, तो पर्मानेट रखते हैं, तो मूर्ती क्या हो जाती है, इस ताई, तो इसे ट्रिक से याद रखे, टी एस, तिरू मूर अधियर रंजन चोदरी, इंपोर्टेंट है प्रसंद पूछा जा सकता है, संसद की लोक लेखा समिती के अधेक्ष ये बने हैं, एक मई दो हजार बीस से, तीर सपरेल दो हजार बीस, यानि एक साल के लिए ये रहते हैं, इसको जन या लोक लेखा समिती या जन लेखा समि से, कार ये क्या है, सरकार के खर्चों का, लेखों का प्रिक्षन करना, और सामानेता है जो विपक्ष का जो होता है दल का, उसी को इसका अधेक्ष बनाया जाता है, तो लोक लेखा समिती के अधेक्ष कौन है, अधीर रंजन चोधरी, डिया मीर्जा, याद होगा आपको इपी, उनाइटेड नेशन इन्वायरिमेंट प्रोग्राम, उसमें सदभावना दूत जो है, इनको बनाया गया है, दोजार बाइस तक अब ये रहेगी, कार्यकालिन का बढ़ा दिया गया है, फोरप्स की अमीरों की सूची, फोरप्स पत्रिका है अमेरिका की, जो अमीरो की सूची जारी करती है, उसने सो भारती अमेरिकों की सूची जारी की है, जिसमें टोप में है मुकेस अममानी, जिनके संपती है, चतीस बीलियन डॉलर, चतीस पॉइंट आठ, बीलियन डॉलर, मीलियन यानि दस लाक, बीलियन यानि सो मीलियन मतलब एक बीलियन, अब सुन नमबर पे तीन नमबर पे सीव नाडार तो मुक्य संबानी जो है वो लगातार 13 वरसों से फर्स्ट रेंक पे बने वे हैं अमीर भारतियों में विस्व की बात करें दोस्तों तो विस्व में ये प्तरवे नमबर पे आते हैं विस्व के अमीर लोगो में विस्व का एक नमबर अमीर वेक्ति है जेफ वेजोस दो नमबर पे है बिल गेट्स मनोज आहुजा और अभी तीन नमबर पे तो फेस बुक का आ गया वो जो है ना जुकरबरग मनोज आहुजा है CBSE जो केंद्रिय मादे में शिक्षा बोर्ड है CBSE आपको पता होगा ना राजस्तान में भी CBSE पाटिय करम लगू हो गया है NGLT वाला तो वो CBSE CBSE के नए अधिक्स है मनोज आहूजा तरुन बजाज RBI के रिजरियो बेंकोप इंडिया है उसमें गवर्णर तो अलग होता है एक बोर्ड और होता है केंद्रिय बोर्ड उस केंद्रिय बोर्ड के नए निदेशक बने है तरुन बजाज नरिंद्र बत्रा नरिंद्र बत्रा अंतर राष्ट्रिय होकी महासंग F.I.H. Federation of International Hockey उसके पर्मुख ये बने है और I.O.A यानि भारतिय इंडियन ओलम्पिक एसोसियसन उसके भी ये क्या है पर्मुख है तो नरिंद्र बत्रा होकी होकी से ज़ाफ जिनको जोड़े एक बलवीर सिंग का नाम आया था वो तो निदन हो गया ओकी की खिलाड़ी थे ये अंतराष्ट ये ओकी मासंग के पर्मुख है और भारतिय आई O.A के भी पर्मुख है डोक्टर हारसवर्धम केंद्रिय स्वास्थे मंतरी डबलू एचो वर्ल्ड हेल्थ औरिगेनाईजेसन इसका मुख्य ले कहा है जेनेवा क्योंगे देखो हेल्थ के बिना जी ना मुस्किल तो जेनेवा स्विट्जरलेंड में है तो डबलू एचो में कार्यकारी बोर्ड के अध्यक सुने गए है एक वर्स है तू यानि भारत को चुना गया है तो भारत की तरब से ये वहां काम करेंगे डबलू एचो का मुख्याले जेनेवा है सदस्य एक सो चुराण में देश है ये पेज नमर ग्यारा था ये पेज नमर बारा है एतलिट संदीप कुमारी पर परतिबन लगा दिया गया है संदीप कुमारी वाडा वाडा एक एजेंसी है डबलू ए डी ए विस्वय यानि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी डोपिंग रोधी एजेंसी डोपिंग क्या होता है कि जैसे ये खिलाडी लोग है इनको अपनी सरीर की ताकत इस्टेमिन ना बढ़ाने के लिए कुछ टेबलेट बगरे ये ले ले लेते हैं गोलें हो लिया तो जो जिन गोलें पर पर परतिबंध है कि वह नसे के रूप में आती है अगर वह इनकी खोन में मातरा पाई जाए तो फिर उनको ये परतिबंध लगा देते हैं तो डिसकस थ्रोर संदीप कुमारी पर डोपिंग के चलते अब सभी तो ने कृतिमर कोई आ जाते हैं तो चार वर्स का परतिमंद लगा दिया है तो संदीप कुमारी मिजोरम ये इंपोर्टेंट में डबल्टिक लगा रहा हूँ प्रिक्षा में परसंद मिल सकता है मिजोरम मिजोरम खेल को उद्योग का दर्जा देने वाला बार्ट का पहला राजश जैसे परियेटन को उद्योग का दर्जा देने वाला राजस्तान राज़ है उसे तरह से खेल को उद्योग यानि खेल को भी एक इंडिस्ट्री का दर्जा देने से एक तो खेल का विकास होता है और खेलों को बढ़ावा मिलता है और सरकार को भी बेनिफिट होता है तो ट्रिक क्या है? रम मीजो रम है न लाश्ट में तो रम एक तो वो जो लोग लेते हैं वो एक अपने मारवाडी में राजस्तानी बासाई में रमना बच्चे खेलते हैं न कहते हैं बच्चे रम रहे बच्चा रम है खेल है पुरा दिन तो रमना तो रम यानि खेलना तो आराम से मीजो रम रम यानि खेलना बस रमना खेलना ठीक है बारतिय विवाद समाधान केंदर ये इसका गठन नई दिल्ली में किया गया है उद्धव ठाकरे यादोगा आपको तो दोस्तों उद्धव ठाकरे जो है वो 28 नौबर 2019 को MLA बने भी नहीं CM बने गए थे महाराश्टर के पतान आपको तो ऐसा हो सकता है विदहक बने बगेर भी 6 मैने तक रह सकते हैं तो 14 मैं 2019 को अब क्या है ये विधायक जो है ना बन गए है तो 6 माह तक अनुसेद 164 ये कहता है कि 6 मैने तक जो है वो रह सकते हैं मगर 6 मैने के अंदर अंदर उनको किसी भी सदन का सदश्य बनना जुरूरी होता है तो उद्धव ठाकरे ने अब क्या किया है कि विधान प्रिसद से निर्वाचन ले लिया है कि विधान सबा के लिए तो MLA के उस टाइम इनको चुनाव लड़ना पड़ता वहाँ आम पब्लिक ओड़ देती विधान प्रिसद के चुनाव बीच बीच में होते रहते हैं परस्ताव पारित करके हटा दिया है तो राज्य आप याद कर लो बुकाम ठीक है पहले था टीबी जुकाम अब आप बुकाम याद रख लो बुकाम ठीक है तो बिहार, यूपी, करनाटक, आंधरपरदेश और महाराष्टर यहाँ पर दो सदन है विधान परिसद और विधान सभा गेस रिशाव कांड लो बी, कर लो बात कहा हो गया LG Polymer Limited Company द्वारा लापरवाही से, लापरवाही से, उसके सेंटर से देखो काम तो लापरवाही से होता है, जान बुज़ के तो कौन करता है लापरवाही तो, कहते हैं लापरवाही फोड़ा गल है तो उसके सेंटर से, इस्टाइरीन गेस का रिसा हुआ तो देखो गेस का नाम भी याद रखें, इस्टाइरीन ठीक है, इस्टाइरीन महलें इस्टाइर नहीं हो पाया याद है कि आपको तो वो जो है वो गेस कोई सी थी पता है आपको M.I.C. मिथाइल आईशो साइनाइट ये परसन कई बाहर पुछा जाता था पहले अब हो सकता है अभी भी पूछ ले कोई दिमाग में आ जाए किसी के तो लिपू लेक धाराचूला मारग ये कौन सा रास्ता आ गया ये 80 किलोमिटर लंबा है 17,000 फीट की उंचाई पर है आठ मई को वीडियो कॉन्फरेंसिंग से क्योंग अभी तो कोरोना चल रहा है तो इसलिए केलास मान सरोवर की यात्रा के लिए है लिपू लेक दाराचूला मारग जो है वो बनाया गया है लिपू लेक तऱा उत्राकंड में है चीन, नेपाल और भारत तिनों का वहां भारत का तो ही अपना ही तो बोडर लग और लगता है और नेपाल ने अभी बरगला बहकाओं में आ गया और उस पर अपने मेप में और दिखा दिया देखो कर लो बात गुस्ता की कर रहा है ठीक है तो लिपुल एक दारचुला मारक जो है ये केलास मान सरोबर तो बोलो बोले नाथ की जे अभी तो सावन चली रहा है वेश ही तो अब है कच्रा मुक्त फाइव इस्टार रेटिंग वाले छे सहर छे शिक्स छक्का लगा दिया तो ये क्या है कि अभी आवास और सहरी मंत्रा लिनेक सुची जारी की थी जिसमें अंबीकापुर शत्यसगड में है राजकोट सूरत गुजरात अब जानती है और मेसूर करनाटक इंदोर एमपी और नवी मुम्बी महाराश्टरा तो ये छे सहर है जिनको फाइव इस्टार मिला है कच्रा के मामले में ठीक है तो ट्रिक भी है यहाँ मेरा नई अंसू मेरा नई अंसू तो कैसे भी हाँ प्याद कर लो तो मेरा यानि मेसूर रा यानि राजकोट नई यानि नवी मुम्बी यानि इंदोर ए यानि अंबिकापुर सू यानि सूरत सर्वस्रेष्ट हवाई अड़ा किसे बनाए गया है विस्वे का तो है सिंगापुर का चोंगी हवाई अड़ा ये जो है दोस्तों ये लगातार आठवी बार जो है ये रहा है सिंगापुर वाला और भारत वर मद्देशिया का है केप गॉंडा हवाई अड़ा बंगलोर में है केप गॉंडा हवाई अड़ा ये टोप रहा है चमबा सुरंगी ये इंपोर्टेंट है पुछा जा सकता है 440 मिटर लंबी है जिशी केस धारसू रोड पर चार धाम यात्रा के लिए जो है ये सबी मौसम में खुली रहेगी फाइदा करेगी ठीक है चार धाम यात्रा में गंगोत्री यमुनात्री केदारनात बद्रिनात इन सब के लिए तो पेज नमबर 12 पेज नमबर ये 13 चलो चलने देते हैं गाड़ी ठीक है तो अब आगे बात करते हैं परद्धान मंत्री वे वंदना योजना पी एम वे वी वी वाई इसे तीन वर्स वे वंदन यानि जो वे वरज लोग है उनकी वंदना यानि उनका भविशे सुरुक्षित हो रिटैरिमेंट के बाद बुड़ा पे में तो इसके लिए योजना चलाई गई थी इसे अब तीन वर्स के लिए बढ़ा दिया गया है 21 मार्स 2023 कर दिया गया है पहले 20 था ये 60 साल से जो अधिक नागरिक है उनको पेंसन देने की योजना है तो इसमें क्या है वो निवेस करते हैं पहले यानि पहले वो थोड़ थोड़ी बच्चत जमा करवाते हैं पिर उसी में से तो पेंसन मिलेगी तो वो उसमें अब तीन साल इसको बढ़ा दिया है ठीक है बढ़िया है क्रिप्टो करेंसी ना सुना अपने चलो अब सुन लिया तो क्रिप्टो करेंसी जो है क्या है RBI ने इस पर रोक लगा रखी थी मगर सुप्रीम कोर्ट ने 4 मार्स 2020 को रोक हटा दी क्या है क्रिप्टो करेंसी तो परसन पुछा जा सकता है इस टाइप के परसन R.A.S. मेंस एक्जाम में अक्सर पुछे जाते हैं यह एक डिजीटल करेंसी है डिजीटल करेंसी का मतलब उसके नोट दिखा ही नहीं देंगे मोबाइल में डेटा में चलेगी वो आकड़ो में चलती है जिसके कोई मालिक या अतोरिटी नहीं होती जैसे मालिजी अपनी मुद्रा है तो उसमें R.B.I.E. सरकार अतोरिटी होती है यह कंप्यूटर अलगोरिदम पर आदारित है सरोपरतम 2009 में जापान के इंजिनिर सतोसी नाग मोतो तो अपने सतोसी को अपने हिंदी में ट्रांसलेट कर लो सतोसी याद रख लो सतोसी नाग मोतो ठीक है ने बिट कोईन नामक क्रिप्तोकरेंसी बनाई बिट कोईन है تو bitcoin क्या है पुछा जा सकता है इसे computer रप्तर में economy में कहीं से पुछा जा सकता है तो यह digital wallet में रखेती है जैसे paid इसके ऐसके रेट बढड गई ऐसे कहते हैं कि इनमें कई लिए वार इसके जारों बार एट उपर निचे होती रहती है तो आलंकि ज्यादा शेफ तो नहीं है इसमें निवेस मगर लोग करते हैं क्योंकि इसमें कोई सेक्योरिटी नहीं है अगर कोई धोकाद़ी होगे तो कोई सुनने वाला नहीं है अन्य उधारन है जैसे बिटकोइ S.C. ने इसका आदेश देकर लेंगिक भेदवाव को समाप्त कर दिया है अब इसकी निउक्ति सोर्ट ट्रम यानि कोई महिला जब नेवी में जाती थी तो सोर्ट ट्रम के लिए ही निउक्ति होती थी 14 साल के लिए उसके बाद में उनको आवश्य क्रिटेरिमेंट लेना प अक्टूबर 2014 को प्रारंब भुआ था सभी जानते हैं और 2019 तक यानि 5 साल जो है इसमें क्या करवाए गया 10 करोड सोचाले बनाए गए इसका दूसरा चरण प्रारंब कर दिया गया है 2014 तक यानि 19 से फिर 20, 22, 23, 25 साल और इसमें 140,881 करोड रुपे वे का लक्षे रखा गया है थोस और तरल अप्सिष्ट पर फोकस रखा गया है यानि जो थोस है और तरल जो अप्सिष्ट है कसरा वगर है उसका प्रबंदन उसका पुनर चकरण और उसे उसका जो है ना उप सरकार का कॉईकारी होता है तो केंदर सरकार 60% राजे 40% ये लगबख सभी उजनाओं में दोस्तों 2016 है पूरो उतर के जो राजे है जिसमें वो सेवन सिश्टर आदी उनको नबदस का है और केंदर सासित परदेशों को 100% केंदर सरकार देती है नाम में केंदर सासित है विदियायोग 1905 अद्यक्स कोंते स्री मोतिलाल चिमनलाल शीतलवार ठीक है यह परसंद कई वार पुछा गया है शीतलवार याद रखें ठीक है 21 2015 से 18 तक बना विदियायोग था 21 विदियायोग तीन साल के लिए 15 से 18 और अद्यक्स ते जस्टिस बियस चोहान और अब 22 जो है 18 से 21 का इसका कारेकाल रहेगा तो इसमें क्या है वो सन तो पहले वाला चलता है मगर वो बीच में गटित कर देते हैं तो कारेकाल तीन वर्स का होता है अब इसके गठन को मंजूरी दे दी है एक अदिक्स और चार सदस्य होंगे अदिक्स का नाम भी आया नहीं सामने ठीक है अब आगे चलते हैं हाँ आगे है पदोनती में आरक्षन तो किसे इंट्रेस्ट तो आरा ना आपको पढ़ने में पढ़ाई में तो एसा ही इंट्रेस्ट आएगा बाकिस से ज्यादा इंट्रेस्ट फिर वो फिल्मों में वाट्सप चेटिंग पर उन्हीं में आता ह तो देखो पदोनती में आरक्षन पदोनती में आरक्षन जो है वहनुचेद 16 4व चारक है उसमें है ऐसी ने यानि सुप्रीम कोट ने उत्रा खंड उचिने लेके खिलाप निर्णे देते हुए कहा है कि पदोनती में आरक्षन मोलिक अधिकार नहीं है यह राजी सरकार के विवेक पर निर्वर करता है क्यों चाहे तो दे नहीं चाहे तो नहीं दे उन्सकी मर्जी एक देश एक राशनकार्ड मित्रों तो एक मही दो हजार बीस को खाद दे उप बोगता वैसार जनिक वित्रन मंत्री रामिलास पास्वान ने इसका सुबारम किया है वंदे वारत उनके कार्ण वीडियोसों में जो लोग फंसे हुए हैं भारतिये उनको विशेस विमानों से भारत वापस लाने की जो मोहिम चलाई गई है उसे वंदे भारत जो है मिशन कहा गया है एक छोठा सा वाक्या सुना दूं आपको आदा मिनिट में लोकडाउन के दोरान अभी हम से तो पीर में तो फंसी वी थोड़ी है यह कह सकते हैं भी पीर में है काफी दिन हो गए फंसी वी तो मतलब एसी मानलो को इसी इस्ततियों कि वहां कोई वेवस्ता नहीं हो और नहीं हो तो एसा थोड़ा परकरण वा तो हमने मजा की कि चलो मापके वहां फोन कर रहें और उ हवाई जहां से ला रहे हैं वो तो वन्देबार्ट मिसन है और पानी के जहां से ला रहे हैं तो वह है ओप्रेशन समुद्र शेतू भारतिया नोसे ना कि युद पोतों आइनस जलासवे आइनस मगर आदे की मदद से स्रिलंका मालदी यू एई यू एई यूनाइटेड लोगडाउन से ला रहे हैं बारतियों को उसे उस मिसन का नाम है ओप्रेशन समुद्र शेतू महामारी रोग दिनियम अठारासू सित्यानमा देखो अठारासू सित्यानमा याद आपको अम इस्ट्री में पढ़ते हैं पलेग फेला था और चापेकर बंदों ने केंदर सरकार ने इसमें संसोदंद करके स्वास्ते कर्मी पर हमला करने वाले पर सुन लो भाई ठीक है कोई मतलब अडोशी परोशी को सुना दो कि साथ साल की सजा और पांच लाख रुपे जुरमाने का प्रावदान है स्वास्ते कर्मियों पर हमने टीवी पे कुछ ऐसे नेगेटिव वीडियो देखे थे ना तो ये इसको जो है कठोर कर दिया गया है साथ साल की सजा और पांच लाग जूर्माना आत्म निर्बर भारत पेकेज केंदर सरकार ने बीस लाख करोड का पेकेज जारी किया है वितमंत्री निर्मला सितारमन ने इसे पांच चरणों में प्रस्तुत किया है जीडिपी का लगभग ये दस परतीसत है आरोगे से तू एप आपके मॉबाइल में होगा तो कोवीड पर नियंतरन के लिए सरकार ने इसे जारी किया है ये बलीटूट ओन रखता है लोकिशन ओन रखता है कहता है रखने के लिए और आप से उम्मीद करता है कि आप उसमें अपडेट भरें स्वास्तिय अच्छा ह गे बस आप से जो मिला और उसकी रिपोर्ट पोजिटिव आ गई तो आपके पास में से जाज आएगी फला फला जो हुआ आप उस रेंज में आये थे और आपका जो यानि आप रिसकी एरिये में हैं इसी तरह से राजसान सरकार ने भी राज कोवीड इंफो एप जारी किय था हमें निर्देश थे तो हमने बहुत सारे लोगों मोबाईल में लोड करवाया था लोकडाउन के दोरान तो आपके मोबाईल में नहीं तो कर ले ना राज कोवीड इंफो यह इसी तरह से काम करता है राजसान सरकार द्वारा जारी है ठीक है आगे चलते हैं मतलब रहें रसिया इंडिया चाइना साउथ अफरिका पांच वेसे ब्रिक्स इंट को बोलते हैं ठीक है और लेटर रैट मरदा जो आना उसमें भी उसका नाम लेटर सब्रिक्स देशों ने चीन के संगाई में मिलकर एक बेंक एंडी बी बनाया था याद होगा आपको करेंट जीके मे अनिस तक बारत के के वी कामत रहे याद रखना इंपोर्टेंट है और अब साथ जुलाई 2020 से ये जो मारकोस है आज तारिक होगी आठ होगी कि आज तो कर ले बने हैं मारकोस एंडी बी के नए अध्यक्स बन गए हैं मारकोस ट्राइजो तो देखो ट्राइजो ट्राइज इनके पार्टे का नाम है लिकुड ने बिल्यव इंड वाइट पार्टे briefing देखो कया क्या नाम है बलेक इंड वाइट यह बुल्स एंड वाइट है पार्टे Denise गट्बंधन किया है इस ये कारण 17नूमब 2021 के बाद बेने गेटस ब्रदान मंतरी बनेंगे यानि इस में क्या कि इस बार इनको पूर्ण बहुमत नहीं मिला तो अब थोड़े दिन ये रहेंगे फिर अगले साल बेनी गेट्स बनेंगे तो वहां भी गटबंदन की सरकार्जों बनने लगी है रोबर्ट तो अजीवेदो ये डबलू टीओ के परमुक थे मगर इस्तिफा दे दिया गया औ और ये 2013 के पद पर थे और इनका दूसरा कारिकाल सितंबर 2021 तक था तो डबलू टीओ यानि वर्ल्ड ट्रेड उर्गेनाइजेशन तो विश्वव व्यापार संग्ठन तो अभी तो दोस्तों कोरोना के वज़े से व्यापार ठफ है तो आप ट्रिक याद रख लें कि वार मूल के अमेरिके अर्शास्त्री ठीक है और अमेरिकाने पिंटो को IBRD International Bank for Reconstruction and Development यानि अंतराष्टे पुर्ण निर्मान और विकास बेंक विश्व बेंक का ही एक ब्रांच है उसी का ही एक हिसाय पार्ट है IBRD में अपना पड़ती निदी निक्त किया है यानि दोको भारत मूल के अर्शास्त्री है अमेरिका में और अमेरिकाने इनको असोक माइकल पिंटो को उस जो IBRD Bank है उसमें अपना पड़ती निदी निक्त किया है तो इसका वालब भारती है जंडा तो सब जगें गाड़ रहे हैं वहलो भारत माता की जए IBRD WB की विकासी इलदेशों को इस संस्ता है WB मतलब World Bank मुख्याले अमेरिका वाशिंग अटन सदस्य एकसो नावासी तो इसको विस्व बैंक की खिड़की भी बोलते हैं पर परसंद पुछा गया एक्जाम में इस तरह का इस इसराइल में टेगोर स्ट्रीट इसराइल बेजामी नेता में अन्या हुआ अब यह ने पड़ा तो 9 मई 2020 के रविंदर ना टेगोर के 169 जेनती के आवसर पर इसराइल ने एक सड़क का नाम टेगोर स्ट्रीट रखा तोमान मुद्रा इरान इरान पाकिस्तान का अगला पड़ोशी देश ने एक हजार रियाल मतलब एक तोमान बड़ी खतरनाग इस रुपे कुछ होते होंगे लग बग तो एक बड़ी मुद्रा जो है इसने चलाई है अब है भारती है मौसम विवाग्ष मौसम विशी ठीक ही आज बारिस होई है पियो के इस्तित मुझवफराबाद और गिलगित बाल्टिस्तान तो देखो मौसम में बारिस को बाल्ट पास बाल्टिस बालहना सुरू कर दिया है क्योंकि उधर पाकिस्तान के सी ने सुप्रीम कोट ने यहां चुनाओ कराने में केनमति दी थी तो हलाकि वहां चुनाओ करवाना जो विवादाश पर दे रिया इस लिए नहीं करवा सकते थी तो भारत ने आपतीा जटाई फिर बारत ने भी परते करिया सुरूप जो है वो उसको अपने मौसम विवाग में सामिल कर लिया वे से देखो प्यों के अपना हिसा है आज नहीं तो कल आएगा अपने पास विस्वा बेंक इसके अधिक्स डेविड मेल पास है ठीक है मेल पास फेल पास मेल पास जबकि उपादे उनके देखो तो है डेविड मेल पास और उपादेखो है महिला है कौरमेन रेनहार्ट उनकी किताब भी परसिद रही है तो द्यान में लखें इस टाइम इस डिफ्रेंट यह समय अलग है ठीक है 21 मई 21 मई को क्या है भारत के सुजाओ पर FAO Food and Agriculture Organization तो कर्षी और खादे संक् खेले रोम है इसका साइडिकली में रोम तो उसने पंदर दिसंबर के इस्तान पर 21 मई को अंतराष्ट्रे चाई दिवस कोशित कर दिया है देखो 21 जून तो है योग दिवस और 21 मई है चाई दिवस क्योंकि मई में ही चाई का उत्पाद है इसलिए सुजाओ दिया भारत न कि भाई यह दिसंबर क्यों कर रखा है मई कर दो ना तो उनका ठीक है मई कर लो क्यों चाई पिणे वाले तो इंडिया में यह जदा ठीक है नेपाल का नया मांचित्र तो दोस्तों मैंने इसको देखो उपर लाइन फेर दिया है ठीक हम तो शुकार नहीं करते इसको तो 19 2020 उत्राखंड के काला पानी लिंपिया दुरा और लिपू लेक को नेपाल ने अपने नए नक्षे में दिखाया है चोटा मू बड़ी बात नेपाल के अनुसार 1860 इश्वी की सुगोली संदी के तैत काली नदी के पूरवकी चेतर नेपाल के हैं और उसमें उसके धारा तो चूले में पटको इस नक्षे को बारत के अनुसार 1936 उत्राखंड का पितोड़ा गड़ जिले में आते हैं तो ये जो है नेपाल ने एक नया विवाद खड़ा किया है विश्वय प्रेस 77 था सम्मेलन हेग निदरलेंड में आयजित हुआ विश्य था भहे और पक्सपात के बीना पत्र का रिता देखो पत्र का रिता तो तभी आनन दाता एक तो डर नहीं हो खबर वहीं जो सच हो ऐसे बोलता ना और पक्सपात नहीं हो के बीना पत्र का रिता ठीक है तीन मई दो हजार भी स्विश्वे प्रेस अवतंतर था दीवस मनाए गया तीन मई एकिस मई चाई तीन मई प्रेस अवतंतर था शेने खर्चा देखो दोस्तों क्या क्या आप आइडिया लगाओ सबसे जबार खर्चा करता है शेना पे चाई बेतन हो चाई और उनका साजव समाण पर त्यारओं पर हो अमेरिका युएस से PBunder अब एक ड्लार पींचतर रुपे और बीलियन मतलब या यानि एक मीलियन याइन दस लाक एक मिलियन और सो मीलियन मतलब एक बीलियन अब आप जोड़ते रहों केलकुलेटर निकल के दो नमबर पे चीन है टीन नमबर पे भारत है 71 बिलियन डॉलर के साथ तीन नमबर पे भारत है चोथे पे रूस है पांचवे पे सौध यरव है और विस वक अलगवक 60% जो इस्सा है पांस देशों के पांस यह खर्च करने का शेना के मामले में तो यह है मामला दोस्तों आगे देखो UNECCC यह है चबिसवा कोप अब आप कहेंगे क्या CC देखो UNR राष्टर यह यह नहीं इन्वारिमेंट जलवा यू अब यह जो तीन सी है ना एक शी का मतलब हो गया Conference on Climate Change Conference यानि फ्रेम रख Conference on Climate Change यानि जलवाईव में जो परिवर्थन हो रहा है जैसे तापमान बढ़ रहा है गलेशिर पिगल रहे हैं जिसे कहते हैं गलोबल वार्मिंग उसके लिए है यह UNECCC तो उसका जो सम्मेलन है 26 26 कोप Conference of Party उसका अध्यक्स बिल्टे नहीं ज्यान रखना ठीक है COVID के कारण उसका आयोजन गलासको में होना था मगर हो नहीं पाया ठीक है गलासको युक्य में होना था हो नहीं पाया पर फिर यहां कोई परसंद बनता नहीं कि नहीं पाया जानकरी के लिए ज्यान में रखो ग्यारवाँ पिटर्सबर्ग जल्वाई उसमाद यह इंपोर्टेंट ज्यान में रखे पिटर्सबर्ग जल्वाई उसमाद यह 27-67 सप्रेल को वीडियो कॉन फ्रेंस के दौरा आजकल तो यह हो रहा है अब कोरोना की बदर से क्योंकि वर्चुल है ना तो मेजबानी जर्मनी ने की देखो पिटर्सबर्ग वैसे रूस में है मगर मेजबानी जर्मनी ने की बारत की और से केंद्रिया प्राड़ मंत्री परकास जावडे कर सामिल होए कैसे हैं वीडियो के माद़े में से हैं विश्वा प्रेश सवतंतरता सुचकांक कि भी विश्वा में प्रेश को कितनी आज़ा दिये तो 188 देशों में भारत को 142 वाइस्तान जो है मिला अब हाला कि उनके मानक क्या रहे होंगे अपने को तो यहीं लगता है कि भी प्रेश यानि मीडिय है वो पूरी सवतंतर है जो इच्छा है वो नेता हो के चाहिए वो किसी भी प्रकार का मामला हो उच्छाप सकती है उसमें कोई नहीं है पर फिर भी इनके क्या मानना करें पता नहीं फश्ट नारवे है 180 पे उत्रकोरिया भारत का तिरंगा मेटर होर्न पर आप लोगों ने अकवारों में टीवी में देखा होगा भारत का तिरंगा जो है ना कोविड उनिस में भारत की जंग के परती समान देने हितू स्विजर लेंड ने अपने सबसे उन्चे परवत मेटर होर्न देखो होर्न बजाते हैं ना होर्न तो यह होर्न याद रखें पर रोस ने से करीब 1000 मिटर बड़ा यानि एक किलो मिटर बड़ा तिरंगा बनाया वो लाइट से डेकोरेशन से उन्होंने दिखाया और पूरी दुनिया ने देखा बड़ा जोमान चक आनंदा एक नारा था बोलो भारत माता की जए 18 अपरेल की कटना आई है जेफ बेजोस यह फॉरप्स की सुची में विस्वा के सबसे अमीर भेकती है बिल गेट सुआ करते थे अब जेफ बेजोस आ गया नाम में जोस नहीं है मगर दाम में जोस है अमेजन आप समान मंगवाते हो ना अमेजन उसके संस्तापक है और उसके सीईओ है चीफ एग्जुकेटिव ओफिसर संपती देखो 113 बिलियन डॉलर और बिल गेट्स की बारतिय मूल के अमेरिकी विग्यानिक है अमेरिकी राष्ट्री विग्यान बॉर्ड में सदश्य निक्त किये गए है 19 में एशियाई खेल आयोजन होगा जरूर होगा हांग जाओ में होगा कहां चीन हवालां की डर तो लगेगा चीन जाने से खेलाडियों को सुबंकर है स्मार्ट ट्रिपलेट्स टीन रोबोट है ये चोट चोटे उनको ट्रिपलेट्स बोला गया है 10 से 25 सितंबर 2022 में जो है वो सका उजन होगा 19 में एशियाई खेल लिए यानि एशिया के इसमें देश बाग लेते हैं तो दोस्तों ये है आज का लास्ट पेज तो थोड़ा धेरे रखें ये हो गया था आपने महामारी सब देख लिया था ठीक है ये लास्ट पेज है एशियाई पेरा खेल पेरा आप जानते है पेरा अलम्पिक जैसे एशियाई खेलोंगे उसके ठीक बाद पेरा खेलोंगे शियाई आईजन वो हांग जाओ ठीक है हांग जाओ जाओ कौन जाएगा पता नहीं ठीक है सुबंकर फेई फेई नाम देखो चाइनीज बहसा के पक्षी है ये वाद चोटा जो उसको फेई फेई बोलते है मार्स 2020 की गटना केटरीना, सेकेरो, पाउलो युनान की महिला राष्टर पती बनी है युनान ना ग्रीस, युनान आता ना युनान, मिसर, रोमा मिट गए सारे, मिट गए जासे कुछ हस्ती है की मिटी नहीं हमारी सारे जासे चाहिए इंडुस्ता हमारा ये वहां की पूरो नाईदी से केटरीना याद रखे जॉय बंगला, जॉय बंगला ठीक है, ये बंगलादेश का राष्ट्रियन आ रहा है ठीक है, और ये कैसे अब ही आया चर्चा में सेख मुझीबुर रहमान, पीए मोदी ने 17 मार्च 2020 को बंगलादेश के राष्ट्र पिता संस्तापक, सेख मुझीबुर रहमान की सोवी जैन्ती राष्ट्र पिता वो जो माने जाते हैं गांदी जी की तरह है तो सोवी जैन्ती, जैन्ती मतलब जन्म सताब्दी, और मर्तिव वाले को बलते हैं इनकी बड़ी भूमी का थी तो इन्होंने उस समय नारे लगाए थे जोई बंगला के तो अब जै बंगला को जो है ना वो जोई बंगला इसे वा बंगले बासा में जोई बोलते हैं जै को तो वो जो है वो नारा लगाया है राष्ट्र नारा अधनान जुर्फी एराक के नए पी-म राष्टरपती है वरहाम साले है बिल गेट्स बिल गेट्स पे 1977 में अपने दोस्त पॉल एलन के साथ मिलकर Microsoft Company की स्थापना की और Computer जगत में जगत में जो बहुत बड़ी करामती आई तो बिल गेट्स की वज़े से इनकी Company की वज़े से आई Window आप सलाते हैं न विंडो सॉप्टवेर Computer में इनी की देन है 2000 इस्विय में क्या किया है 200 लिख दिया है 2000 याद रखना है 2000 सन 2000 इस्विय में 20 साल पहले अपने पतनी का नाम है मेलिंडा तो उनके साथ मिलकर बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन की स्थापना की और अपनी संपती का बहुत बड़ा हिसा इनों ने धान कर दिया जिसमें विश्व में जो महाम मारी है बिमारिया है उनके अन्मूलन के ये लिए डोनेशन करते है ये और पुर्सकार भी देते हैं इस नाम से मोदी जी को भी मिला था अभी पुर्सकार अलवर की वे एक बाले काति उसको भी मिला था 2008 मेंनों ने क्या किया अब दिरे दिरे क्या है के कमपनी से जो है ये अपना वास्ता खतम कर रहे हैं और अपना पूरा ध्यान जो है वो समाज कल्याण में लगा रहे हैं इसलिए कमपनी के CEO पद से इन्होंने इस्तिपा दे दिया फिर भी आप द्यान में रखें पिछले कई सालों से ये फष्ट विस्व के सबसी अमीर बने वे थे अब हाले में एक दो सालों में बिच बिच में जो है जेफ बेजोस ये बन रहे हैं वर्तमान में CEO बारती मूल के हैं सत्य नडेला द्यान में रखें सत्य नडेला और 14 मार्च 2020 को इन्होंने कमपनी के बोर्ड ओप डारेक्टर से भी इस्तिपा दे दिया तो बैसे करते करते ये मुझे लगता है कि पुरा सन्याशी लेने वाले हैं पौरफस की सुच्ची में विश्व के दूसरे अमीर वेक्ती है अभी भी फरस्ट जेफ बेजोस है इसके हमने भी बात की ही थी the world happiness report 2020 फर्स्ट हैस में फिनलेंड happiness का मतलब परसंता खुशी लोग कहां खुशी महसूस करते हैं तो फर्स्ट हैस में फिनलेंड फिनलेंड जो न फिनलेंड नार्वे इसकेंडे वे शेजिशों में उदर उस साइड़ में और भारत का इस्तान एक सो टमालिस ना पाकिस्तान का 66 चीन का चोरान में हुआ मानक परती वेक्ती आई उदार था कैशी है उनमें ब्रिष्टाचार का क्या लेवल है सामाजिक सयो कितना है उनको सामाजिक सोतंतरता कितनी है सुवास्ते के साई सी कुछ मानक के अदार पे ये रिपोर्ट जारी की गई थी जिसमें की भारत का इस्तान 147 है और 20 मार्च वर्ल्ड हैपिनेस डे के रूप में मनाया जाता है तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा धन्यवाद इसका पार्ट 3 कल आएगा और उसके साथ ही अपना ये जो मुमल का जो ये चेप्टर है चार मेने का वो पूरा हो जाएगा